मेरा हो मन स्वदेशी मेरा हो तन स्वदेशी मर जाओं तो भी मेरा हो वे कफन स्वदेशी मैं एक बार जगनात पुरी गया था आप भी गए होंगे तो मैंने मंदिर के महिंत को पूछा कि ये भगवान का प्रसाद माने वहां दाल और चावल मिलता है प्रसाद के रूप में वो मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते है तो उसने एक ही वाक्य कहा मिट्टी पवित्र होती है लेकिन वो जो नहीं कह पाया महिंद वो आपको मैं कहना चाहता हूँ कि मिट्टी न सिर्फ पवित्र होती है बलकि मिट्टी सबसे ज़्यादा वेग्यानिक होती है क्योंकि हमारा शरीर मिट्टी से बना है हम जब मरते हैं न और शरीर को जला देते हैं तो 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है पूरा शरीर और इस राक का मैंने विशलेशन करवाया एक लेबरेटरी में तो उसमें केल्शियम निकलता है, फॉस्फोरस निकलता है, आईरन निकलता है, जिंक निकलता है, सल्फर निकलता है अठारे माइक्रो न्यूट्रियंट्स निकलते हैं मरे हुए आदमी की राक में ये सब वो ही माइक्रो न्यूट्रियंट्स है जो मिट्टी में है तो महिंत कहता है कि मिट्टी पवित्र है इसलिए हम मिट्टी के बरतन में ही दाल पकाते हैं भगवान को पवित्र चीज ही देते हैं अब अब पवित्र चीज भगवान को नहीं दे सकते वो बहुत वैग्यानिक statement है बस इतना ही है कि वो उसको explain नहीं कर सकता अच्छा मैं वो दाल ले आया और भुवनेश्वर लेके गया पूरी से भुवनेश्वर भुवनेश्वर में CSIR का एक laboratory है Council of Science and Industrial Research का laboratory है जिसको Regional Research Laboratory कहते है तो वहां ले गया कुछ वैग्यानिकों से का ये दाल है उन्होंने का हाँ हाँ ये पुरी की दाल है मैं इसका visualization करना है इस दाल में क्या है तो उन्होंने का हमरे पास पूरे instrument नहीं है हमरे पास जो जो चाहिए वो नहीं है आप दिल्ली ले जाओ तो बहतर है तो मैंने का दिल्ली ले गया तो खराब तो नहीं होगी उन्होंने का नहीं होगी क्योंकि ये मिट्टी में बनी है तो पहली बार मुझे समझ में आया मिट्टी में बनी है तो खराब नहीं होगी तो मैं ले गया दिल्ली तक सच में ले गया और भुबनेश्वर से दिल्ली पहुँचने में आप जानते हैं करीब करीब 36 गंटे से ज़्यादा लगता है दिल्ली में दिया कुछ वेग्यानिकों ने उस पर काम किया और उनका जो result है जो research है जो report है वो ये है कि इस दाल में एक भी micro nutrient कम नहीं हुआ पकाने के बाद भी तो pressure cooker की दाल को जब उन्होंने research करके देखा तो उन्होंने का इसमें micro nutrients बहुत ही कम हैं मैं पूछा percentage wise बता दो तो उन्होंने का अगर रहर की दाल को मिट्टी की हांडी में पकाओ और 100% micro nutrients हैं तो cooker में पकाने में 13% ही बचते हैं 87% नश्ट हो गए मैं पूछा कैसे नश्ट हुए तो उन्होंने का ये जो pressure पड़ा है उपर से और इसने दाल को पकने नहीं दिया तोड़ दिया molecules टूट गए हैं तो दाल तो बिखर गई है पकी नहीं है बिखर गई है soft हो गई है तो खाने में हमको ऐसा लग रहा है कि ये पका हुआ खा रहा है लेकिन वास्तम में वो नहीं है पके हुए से मतलब ये होता है कि जो micro nutrients आपको कच्चे रूप में शरीर को उप्योग नहीं आते उनको आप उप्योगी बना ले इसको पका हुआ कहते है आयरुवेद में तो उन्होंने कहा कि ये मिट्टी की हांडी की दाल बहुत बहुत quality में उंची है बशर्ते की आपके pressure को करकी और दूसरी बात तो आप सभी जानते हैं वो मुझे सिर्फ repeat करनी है कि मिट्टी की हांडी की बनाई हुई दाल को खा लीजिए तो जो उसका स्वाद है वो जिंदगी पर नहीं भूलेंगा इसका मतलब क्या है भारत में चिकित्सा का और शास्त्र पाक कला का ऐसा विग्यान विक्सित हुआ है जहां quality भी maintain रहेगी और स्वाद भी maintain रहेगा तब मैंने गाओं गाओं घूमता रहता हूँ तो पूछना शुरू किया तो बोलते हैं लोग कि ज़्यादा नहीं 30-40 साल पहले सब घर में मिट्टी की हांडी की दाल थी मेरी दादी को पूछा तो दादी कहती है कि हम तो जिंदगी भर मिट्टी की दाली खाते रहे तब मेरे समझ में आया कि मेरी दादी को diabetes क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसको गुटने का दर्द क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसके 32 दाथ मरने के दिन तक सुरक्षित थे क्योंकि हमने उसका अंतिम संसकार किया अगले दिन जब राखी लेने गए तो सारे दाथ उसके 32 के 32 निकले तब मेरे समझ में आया कि 94 साल की उमर तक मरते समय चश्मा क्यों नहीं लगा उसकी आँखों पे और जीवन के आखरी दिन तक अपने कपड़े खुद अपने हाथ से धोते हुए मरी थी ये कारण है कि शरीर को आवश्यक माइक्रो नूट्रियंट्स की पूर्ती अगर नियमित रूप से होती रहे तो आपका शरीर ज्यादा दिनों तक बिना किसी दूसरे की मदद के काम करता है तो माइक्रो न्यूट्रियन्स कूरा सप्लाई मिला दाल में जो खाई थी उसने मिट्टी के हाड़ी में पका पका के और ना सिर्फ दाल पकाती थी वो मिट्टी के हाड़ी में बलकि दूद भी मिट्टी के हाड़ी में पकाती थी घी भी मिट्टी के हाड़ी से ही निकालती थी दही का मठा भी मिट्टी के हाड़ी में ही बनता था अब मेरे समझ में आया कि हजारों साल से मिट्टी के बरतन क्यों इस देश में आये हम भी अलुमिनियम बना सकते थे हिंदुस्तान में बॉक्साइट के खजाने भरे पड़े हैं करनाटक बहुत बड़ा भंडार तमिलनाडू आंध्रप्रदेश बॉक्साइट के बड़े भंडार है हम भी बना सकते थे अगर बॉक्साइट है तो अलुमिनियम बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है लेकिन हमने नहीं बनाया क्योंकि उसकी जरूरत नहीं थी इसलिए कुमारों की एक पूरी की पूरी जमात इस देश में खड़ी की गई कि तुमको भईया मिट्टी के ही बरतन बनाने है माने तुम से बड़ा वैग्यानिक कौन अब ये कुमार जो इतने बड़े वैग्यानिक हैं इस देश के जो मिट्टी के बरतन बनाकर हजारों साल से दे रहे हमारे स्वास्त की रक्षा करने के लिए हमने उनको नीची जाती बना दिया हम कैसे मूर्ख लोग ये उन्चा नीचा हमने डाल दिया इस देश में इसी ने देश का सत्या नाश कर दिया अगर प्रेशर कुकर की कमपनी जो बना रही है प्रेशर कुकर वो उन्चा आदमी है तो ये कुमार नीचा कैसे हो गया जो सबसे बड़ा वैग्यानिक काम कर रहा है मिट्टी के बरतन बना बना कर आपके माइक्रो न्यूट्रियंट्स को आपके सुक्ष्म पोशक तत्तों को कम नहीं होने देने के लिए मिट्टी का सेलेक्शन करता है वो आपको मालूम है हर एक मिट्टी से बरतन नहीं बनते हैं एक खास तरे की मिट्टी है, वही बरतन बनाने में काम आती है, और एक खास तरे की मिट्टी है, जो हांडी बनाती है, दूसरे खास तरे की मिट्टी इसमें कुलड बनता है, तीसरे खास तरे की मिट्टी में कुछ और बनता है, ये मिट्टी को पहचानना, कि इसमें केल्शि सिटी में पढ़े हुए कर रहे हैं तो हमें तो बंदन करना चाहिए उनके सामने नतमस तक होना चाहिए कितने महान लोग हैं दुरुभाग इसे सरकार की कैटेगरी में वो बैकवर्ड क्लास में आते हैं और सबसे मज़े की बात कि ये हांडी जब खतम होगी बने इसकी लाइफ पूरी हो जाएगी तो ये हांडी फिर मिट्टी में मिल जाएगी और फिर वोई मिट्टी से हांडी बन जाएगी दुनिया में ऐसी कोई वस्तू नहीं है प्रेशर कोकर के बारे में तो नहीं कह सकते है बायो डिग्रेडिबल है तो आप भी कर लीज़े ये काम slash pressure कुकर निकाली है मिट्टी के हांडी लिया ये तो आप कहेंगे जी डाल देर में पकेगी सिर्धान्ती वही है डाल का तो जो देर में खेत में पकी है वो देर में घर में भी पकेगी आप कहें जिम मिट्टी के हांडी के बाद अगर कोई चीज है तो हमारे यहां एक मेटल बनता है जिसको आप लोग कहते हैं ऐलॉय है कांसा तीसरा सबसे अच्छा माना जाता पीतल अब ये कांसे और पीतल में भी हमने काम कर लिया कि अरहर की दाल को कांसे के बरतन में पकाएं तो उसके सिर्फ तीन प्रतिशत माइक्रो न्यूट्रियंट कम होते हैं 97% मेंटेन रहते हैं पीतल के भगोने में पकाएं, तो 7 प्रतिशत कम होते हैं, 93% बचे रहते हैं, लेकिन प्रेशर कुकर में बनाएं, तो सिर्फ 7 प्रतिशत बचते हैं, वाकी खतम होते हैं. अब आप तै कर लीजिए, आपको लाइफ में क्वालिटी चाहिए, तो आपको मिट्टी की हाड़ी की तरफ ही जाना पड़ेगा, माने भारत की तरफ वापस लोटना पड़ेगा, इंडिया से, अभी हम हैं इंडिया में, जो बनाया अंग्रेजोन है, या बना दिया अमरीकि होने, इस इंडिया से निकल के भारत की यात्रा करनी पड़ेगी, और मैंने पिछले एक दो वर्षों में ये बात है, गाओं गाओं में कहना शुरू किया है, तो इसका परिणाम पता है क्या, कि कुमारों की हिजज़त बढ़ गई है गाओं में, और मैं मानता हूं कि मेरे व्याख्यान की अगर कोई सार्थकता है, तो वो ये कि कुमारों की इज़ट इतनी बढ़ जाए, कि वो पंड़ितों के बरावर आ जाए, क्योंकि वो किसी से नीचे नहीं है, क्योंकि वो किसी से छोटे नहीं है, और मजे की बात कि वो हांटी बना कि आपको 20-25 रुपए म मैं होमियोपैथी की भी चिकटसा करता हूँ, तो बहुत सारे पेशेंट मुझे फोन करते हैं, राजी बाई ये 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 ये, तो मैंने कुछ पेशेंट को खास कर कहा कि देखो भाईया, आपको मैं कोई दवा नहीं दूँगा, तो कहने लगे फिर बीमारी कैसे ठीक होगी, नहीं तो अमरीका जाओ, कनाडा जाओ, जर्मनी जाओ, लाखों रुपए खर्च करो, फिर भी जग मार के वापस आओ, तो मेरे पास कुछ डाइबिटीस के क्रोनिक पेशेंट हैं, बहुत क्रोनिक, जिनका शुगर यूनिट 480 के उपर है, ऐसे 100 से जादा पेशेंट, वो आजरी की रोटी बहुत अच्छी बनती है, इस मिट्टी के तवे पे, तो रोटी भी उसी की खा रहे हैं, आट महीने के बाद सबका शुगर टेस्ट किया है, तो 480 यूनिट वाला अभी 180 यूनिट पे है, बिना किसी मेडिसिन के, बिना किसी इंजेक्शन के, बिना किसी ट मुझे मालूम है कि वो कोई दवा नहीं है, वो प्लैसी बो अच्छा हो रहा है, उस मिट्टी की दाल खाके, मिट्टी का चावल खाके, मिट्टी की खिच्डी खाके, रिजल्ट ये है, तब मैंने मान लिया कि बागवट्र सच में महान आदमी थे, ये एक सुत्र पूरा हो साड़े आठ का समय हो गया है आगे कल दूसरा सूतर तीसरा ऐसे करकर के जो सबसे जरूरी पंद्र है वो पहले बताओंगा और उसके आगर आपको इस वीडियो से जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो इस वीडियो को लाइक जरू कीजेगा शेर उन सभी दोस्तों को कीजेगा जि हमारा वीडियो अन तक देखने के लिए आप सभी का दिद से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद